Very good morning. How are you, class 9th? Hope you had done what was taught in electoral politics last session. आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, दो बार सुन लिया होगा, क्वेश्चन आंसर्स तैयार कर लिए होंगे। आपको पिछली बार पढ़ाया था, प्रॉमिस वो करो जो प्रॉमिस पूरी हो। ऐसे ही हम पढ़ रहे हैं सरकार के लिए, इलेक्शन के लिए, राइट। जिन्होंने किया फ़ायदा है, जिन्होंने नहीं किया नुकसान है। वो सक्सेसफुल नहीं हो सकते क्योंकि उन्होंने कहना ही नहीं माना, उन्होंने किताब ही नहीं खोली और उन्होंने वीडियो नहीं सुनी। Let us open to page 36, lesson number 3, civics, electoral politics. अब हम आज पढ़ेंगे what makes an election democratic. क्या चीज़ है जो इलेक्शन को लोकतंत्र बनाती है। इलेक्शंस कई तरीके से इलेक्शंस हेल्ड हो सकते हैं, ऑर्गेनाइज किए जा सकते हैं। जितने भी लोकतंत्रीय देश हैं हमारे दुनिया में, वहाँ इलेक्शंस होते ही होते हैं। ये पिछले चैप्टर में भी बताया और आपको जब मैडम ने कहीं पढ़ाया होगा चैप्टर वन में भी ये ब्रीफली आपके साथ डिस्कस किया होगा कि ये चीज़ क्यों ज़रूरत है, इस का होना क्यों ज़रूरी है। हम डेमोक्रेटिक इलेक्शंस को दूसरे कोई अगर और कोई इलेक्शन, आपको पता है काउंसलर के एरिया के और इधर उधर छोटे मोटे इलेक्शन होते रहते हैं, तो इस तरह हम लोकतंत्रीय और इन इलेक्शंस को किस तरह से डिस्टिंग्विश करेंगे, इनमें डिफरेंस करेंगे, ये ब्रीफली चैप्टर वन में समझाया गया था। बहुत एग्जाम्पल्स भी दिए गए थे देशों के जहाँ इस प्रकार के इलेक्शंस होते हैं। लेकिन बेटा मैंने आपको पिछली बार भी, इनको रियलिटी में देखा जाए डेमोक्रेटिक इलेक्शंस क्या कहा नहीं जाएगा, ठीक है। आप बताओ मुझे, सरकार आपका ये जो क्या कर रही है, इतने धरने हो रहे हैं आए दिन, इतने किसान मर रहे हैं, किस लिए? उनके डिसीजंस नहीं हो पा रहे हैं, राइट। सरकार उनकी सुनती ही नहीं है। चलो आओ अब हम पढ़ें एक सिंपल लिस्ट उन कंडीशनों की, उन स्थिति की जहाँ डेमोक्रेटिक इलेक्शन होते हैं। पहली बात ध्यान रखिए नीले नीले पॉइंट में, सबको अधिकार होता चाहिए अपना रिप्रेजेंटेटिव चूज करने का। इसका मतलब है एक वोट हर इंसान को डालना चाहिए, सबके वोट की इक्वल वैल्यू है। गरीब अमीर, पॉइंट तो इतना ही है, आप लिख लो, गरीब अमीर, जात पात, छोटी जात बड़ा जात, ये सब कुछ नहीं इसमें मान्य है। अच्छा, उनको वोट देना ही है, वो सिटीज़न है, अधिकार है। दूसरी बात, पार्टीज़ और उम्मीदवार वो स्वतंत्र होने चाहिए अपने इलेक्शन को compete करने के लिए, कंटेस्ट करने के लिए। ठीक है, कुछ होना चाहिए चूज़ करने के लिए और फ्री होने चाहिए लोग, लिबर्टी पे होने चाहिए जो अपना इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे। हम्म, और रियल चॉइस भी होती है वोटर्स की, वो होनी चाहिए। तीसरी बात, ये चॉइस रेगुलर इंटरवल्स पर होनी चाहिए। आपको पता है रेगुलर इंटरवल मैंने बताया पाँच साल होते हैं। इलेक्शंस हर पाँच साल के बाद या चलो जो भी है कुछ सालों के बाद होने चाहिए, क्योंकि हर प्रधानमंत्री जो है यार राष्ट्रपति आता है उसका अपना दिमाग होता है, अपने दिमाग से चलता है, वो गवर्न करता है अपने कंट्री को। चौथी बात, उम्मीदवार को लोगों द्वारा प्रेफर किया जाना चाहिए, लोगों द्वारा इलेक्ट करना चाहिए। ये लोकतंत्रीय सरकार है, कोई पैसा, कोई फरेब, कोई धोखा, कोई रिश्वत नहीं चलनी चाहिए। और होता है बेटा, ये चलता है। तो ये छोटी छोटी इजी कंडीशंस है, बड़ी सिंपल हैं, लेकिन बहुत सारे देश ऐसे हैं वो ये अधिकार लोगों को देते ही नहीं, जनता को देते नहीं, अपनी मनमानी करते हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि इलेक्शंस के दौरान अपने देश में क्या स्थिति होती है, क्या कंडीशन अप्लाई करनी चाहिए। अगर बेटा हम लोकतंत्र देश हैं, लोकतंत्र सरकार हमारी है, तो हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना, हमारे नेताओं को, हमारी गवर्निंग बॉडीज़ को क्या ध्यान रखना है। It is is it good to have political competition? क्या राजनीति में भी कंपटीशन होना बहुत ज़रूरी है? अच्छा है लगता है। इलेक्शंस पॉलिटिकल कंपटीशन कहा गया है। क्या कहा गया है इलेक्शंस को? राजनीतिक प्रतिस्पर्धा, पॉलिटिकल कंपटीशन। और ये कंपटीशन को एक जैसा नहीं होता, कई कई अलग फॉर्म्स में होता है। ये बिल्कुल साफ है कि ये जो फॉर्म होते हैं कंपटीशन के, पॉलिटिकल पार्टीज़ के बीच में होते हैं। जैसे मैं हूँ तो मेरे पीछे भी लोग हैं, मेरे अपने लोग हैं जो मेरी पार्टी में आते हैं। और कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल में उसको एक फॉर्म ऑफ कंपटीशन होना होता है। और ये बहुत सारे कैंडिडेट, आपने देखा होगा कोई चरखे वाला बोल रहा है, कोई तराजू पे मोहर लगाओ, कोई कहता हाथ पे मोहर लगाओ, कोई कहता झाड़ू पे मोहर लगाओ, कोई कहता हाथी पे मोहर लगाओ। तो इतने सारे अलग अलग उम्मीदवार अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से, अलग अलग पार्टी से खड़े होते हैं, राइट।
और अगर मैं कहूँ कि प्रतिस्पर्धा कंपटीशन ना हो तो इलेक्शंस का करना या कराना बिल्कुल बेकार है। ये गुड है कि पॉलिटिकल कंपटीशन होता है, होना चाहिए। एक इलेक्ट्रल कंपटीशन वैसे देखा जाए, मार्क करो अपने दिमाग में, एक इलेक्ट्रल कंपटीशन के बहुत सारे हानियाँ भी हैं, नुकसान भी हैं। एक चीज़ तो देखो, पहला बात कि सेंस ऑफ डिसयूनिटी, जिसको हम फैक्शनलिज्म कहते हैं, अंडरलाइन भी कीजिए, व्हाट इज़ फैक्शनलिज्म या डिफाइन फैक्शनलिज्म। कहने का आंसर में दोगे, एक इलेक्ट्रल कंपटीशन उसके बहुत डीमेरिट्स हैं, उनमें से लोगों के बीच में एकता की भावना ना बन सके उसको फैक्शनलिज्म कहते हैं। हर लोकेलिटी में है ये हिसाब किताब। आप लोगों ने सुना होगा पॉलिटिकल पार्टीज़ को बहुत सारी शिकायतें आती हैं आपकी लोकेलिटी में, चाहे वो पानी की समस्या के लिए, चाहे वो स्ट्रीट लाइटिंग की समस्या के लिए, चाहे वो तुम्हारी गली के मोहल्ले के पॉट होल्स गायब हो रखे हैं उनकी समस्या के लिए, चाहे वो सड़क बनाने की समस्या। राइट बेटा, सब होते हैं डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ और उनके लीडर्स, उनके नेता अक्सर एक दूसरे के प्रति, आमने सामने वाले एक दूसरे के प्रति बस लांछन ही लगाते रहते। मैंने तो ये देखा अपने इंडिया में, आपने भी देखा होगा, बस एक दूसरे को बस क्या कहते हैं, एलिगेशन ही लगाते रहते हैं। जितनी पार्टीज़ और उम्मीदवार हैं होते हैं हमारे यहाँ, वो पता है अपनी जीत के लिए इलेक्शनों में गंदी से गंदी ट्रिक्स इस्तेमाल करते हैं, गंदी से गंदी ट्रिक्स। लोगों के घर गांव में जाना कभी देखा नहीं हो, बेचारे मर रहे हैं ना उनके घर में पानी है, उस जगह ना तो नलके हैं सरकारी नलका, ना तो लाइट दे रखी है, वो ठंड में मरते हैं, झोपड़ियों में रह रहे हैं। लेकिन उस समय जाएंगे, हाथ जोड़ते हैं, गधे को भी बाप बनाते हैं, एक शराब की बोतल दे दी, एक कंबल दे दिया, ठुर ठुर ना करें, मरे ना सर्दी में, बड़े खुश हो जाते हैं और जाकर वो इस बात का एक वोट डाल देते हैं, अपना अधिकार गलत इस्तेमाल कर देते हैं। ठीक है, तो कुछ उम्मीदवार ऐसे हैं कैंडिडेट जो अपने इलेक्शंस को जीतने के लिए गंदी गंदी हरकतें करते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि जो प्रेशर है इलेक्ट्रल को, इलेक्शंस को विन करने का, ये जो फाइट्स है वो दूसरों को, एक दूसरे को लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करने के लिए अलाउ ही नहीं करती हैं, उनके अधिकार को अलाउ ही नहीं करती हैं। ठीक है, कुछ लोग अच्छे हैं, some people are good who may wish to serve the, हाँ कुछ लोग अच्छे हैं, देश प्रेमी हैं, देश के लोगों के लिए काम करना चाहते हैं, राइट, अपने देश को सर्व करना चाहते, पर उनको इस एरिना में घुसने ही नहीं दिया जाता, या कह लो अनहेल्दी कंपटीशन उनको अच्छे ही नहीं लगते। ठीक है, बैलेट बॉक्स चुरा लिए गए, गाड़ी आई, बैलेट बॉक्स चुरा लिए गए, जो डाले थे वो हटा दिए और अपने बैलेट बॉक्स उस पर रिप्लेस कर दिए बंदूकों के सहारे। ये हो गया अनहेल्दी कंपटीशन। वो नहीं लाइक करते, वो नहीं चाहते कि उनके आइडिया को इसके बीच में खींचा जाए। सच्चे हैं वो, ठीक है। जो हमारा संविधान बनाने वाले थे ना, उनको इन प्रॉब्लम्स का अवेयरनेस होनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी उन्होंने इलेक्शंस के लिए फ्री कॉम्पिटिशन्स आयोजित किए और उन्होंने ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में ऐसे एक रूल बनाए कि हर पाँच साल के बाद वो अपने भविष्य के लीडर खुद चुन सकती है जनता लोग। उन्होंने ये ऐसा इसलिए किया कि जो सिस्टम है एक पाँच साल के टर्म के लिए लंबा समय है, लंबे के लिए वो बेटर काम कर सके। एक आइडियल वर्ल्ड होता है, एक बड़ा आदर्शवादी दुनिया होती है जहाँ सारे नेता जानते हैं कि अच्छा क्या है लोगों के लिए, लोगों को मोटिवेट करते हैं, उनके जनता की मदद करते हैं, उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं और उनको सर्व करने की इच्छा भी है उनके अंदर। पॉलिटिकल कंपटीशन कोई ज़रूरी नहीं होता ऐसे आइडियल वर्ल्ड में, समझे। शुरू में भी बताया था, लास्ट पीरियड में आपको ये भी बताया कि कुछ देश ऐसे होते हैं जहाँ ज़रूरत ही नहीं इलेक्शंस की, वो अपने हिसाब से, नॉलेज के हिसाब से, एज के हिसाब से, एक्सपीरियंस के हिसाब से अपना बंदा ढूंढ लेते हैं वो, और वो लीडर्स आपस में ही डिसीजन ले लेते हैं। सही, उनकी एक मत होती है, यूनाइटेड होते हैं वो लोग। ठीक है बेटा। और पब्लिक लीडर्स सारे दुनिया में, पूरी दुनिया में जितने भी पब्लिक लीडर हैं ना, पॉलिटिकल लीडर हैं ना, वो सब प्रोफेशनल्स हैं और इस तरह इंस्पायर किए जाते हैं कि उनकी इच्छा वो एडवांस में ही अपना राजनीतिक करियर बना लें।
अपना पॉलिटिकल करियर पहले एडवांस में ही बना ले, ऐसी उनकी इच्छा होती है, राइट। वो पावर में रहना चाहते हैं या कह लो कि पावर हासिल करना चाहते हैं, अपनी पोजीशन अपने लिए हासिल करना चाहते हैं। उनकी ये भी इच्छा होती है कि वो लोगों को अच्छे से उनको सर्व करें, लेकिन रिस्की होता है, ये बड़ा रिस्की होता है क्योंकि ये पूरा सेंस ऑफ ड्यूटी पर डिपेंड करता है, आधारित है। अगर आपके अंदर सेंस ऑफ ड्यूटी नहीं तो ये सारा फेल हो जाएगा, सब फेक हो जाएगा। इसके अलावा भी जब वो इच्छा करते हैं जानने की कि क्या चीज़ की ज़रूरत है जो करी जाए, या कौन से विचार ऐसे हैं जो मैच नहीं कर रहे, या क्या चीज़ ऐसी है, कौन से विचार ऐसे हैं जो लोग चाहते हैं, कैसे डील करें हम इस रियल लाइफ सिचुएशन के साथ। भाई एक तरीका है, कोशिश कर सकते हैं और उसका सुधार भी कर सकते हैं अगर नॉलेज हो, कैरेक्टर हो उन पॉलिटिकल लीडर्स का। तो कहने का मतलब बेटा आपको भी पता है, आप भी पढ़ लिख रहे हो, एक लीडर जो है ना पढ़ा लिखा, नॉलेज वाला, एक्सपीरियंस वाला होना चाहिए। और रियलिस्टिक वे जो है इस सिस्टम को सेटअप करने का, जहां पॉलिटिकल लीडर्स सम्मानित किए जाते हैं, रिवॉर्डेड अपने लोगों को, देश के लोगों को सर्व करने के लिए, बल्कि पनिश नहीं किए जाते। हमारी सरकार तो उल्टा ही चलाती है। उन्होंने कहा अब मैं गद्दी पे आ गया, ठीक है आजा बादल, अब तेरे बादल अच्छे बादल घुमाएंगे। मतलब जब तू था तूने परेशान किया, अब हम तेरे को परेशान करेंगे, पनिशमेंट देंगे। तो सिंपल आंसर ये है लोगों का, सिर्फ सिंपल आंसर यही है जिसको हम कहते हैं electoral competition. Regular electoral competition हमको इंसेंटिव्स देता है, पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी और नेताओं को भी इंसेंटिव देता है। वो जानते हैं किस प्रकार से किसी इशू को रेज किया जाता है और पीपल वो भी लोग जान, उनको पता होता है कि कौन से लोग हैं जो ये इशू रेज कर रहे हैं, और उनको ये भी पता होता है कि इस चीज़ की लोकप्रियता लोकप्रियता होगी और जीत के चांस ज़्यादा होंगे, बढ़ जाते हैं उनके जीत के चांस अगले इलेक्शन में। लेकिन अगर बेटा ये बात ध्यान दो, वो अपने वोटर्स को, अपनी जनता को सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे अपने उनके काम के लिए, तो फिर मैं बता दूँ आपको, वो फिर कभी भी नहीं जीतेंगे, फिर वो कभी नहीं जीतेंगे। ठीक है बेटा, तो ये था आज का सेशन। पॉलिटिकल कंपटीशन क्यों ज़रूरी है, क्यों अच्छा होना चाहिए, हमें इलेक्शंस किस तरह से एक डेमोक्रेटिक कंट्री बना सकते हैं। बेटा ये दो चीज़ें आपको आज समझाई गई इस पीरियड में। अब नेक्स्ट पीरियड में आपका ये सब और समझाया जाएगा। इतने के दो टॉपिक मैंने आज कवर किए। What makes an electric, sorry electric कह दिया, what makes an election democratic, और दूसरा टॉपिक मैंने करा is it good to have political competition. पढ़िए, दो बार पढ़िए, दो बार इस 20 मिनट की उसको सुनिए, बस आपको याद है। और फिर 20 मिनट लगा कर कुछ आंसर्स भी बना के लिखिए छोटे छोटे, राइट। अपनी फेयर कॉपी में लिखा करो बेटा, मैं चेक भी कर लूँगा कि आप कितना काम कर रहे हैं, राइट। ओके, ये नीले नीले वाले भी पढ़ो। आ so election are like exams, तो आपको ये पता चलता है इलेक्शन भी एक एग्ज़ाम की तरह होते हैं, जहाँ किनका एग्ज़ाम होता है, पॉलिटिशियनों का, पार्टियों का, और इन इलेक्शन से पता चलता है उन्होंने क्या किया, पास हुए, फेल हुए, कौन थे एग्जामिनर, ठीक है, ये सब चीज़ें। और ये भी हमने देखा डेमोक्रेसीज को इलेक्शन बहुत ज़रूरी होते हैं, चाहिए होते हैं। नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, वहाँ चाहे इलेक्शन ना भी हो, वहाँ अपने डिसीजंस लोग एक मत के, एक आइडियाज़ के बैठ कर ले लेते हैं। ठीक है बेटा, so thank you and have a nice day.